आपका नाम क्या है?
मेरा नाम है Google assistant और मेरा काम है आपके सारे काम निपटाना।
आज का मौसम कैसा है?
गुरुवार को भुसावल में अधिकतम तापमान 27 और न्यूनतम तापमान 23 के साथ आंधी तूफान आएगा।
भारत से अमेरिका की दूरी कितनी है?
भारत से यूनाइटेड स्टेट्स तक की दूरी तेरह हजार पाँच सौ अड़सठ किलोमीटर है।
कोई चुटकुला सुनाओ।
एक चुटकुला पेश है। चिंटू, मैंने परीक्षा में कुछ नहीं लिखा। मिंटू, मैंने भी कुछ नहीं लिखा। चिंटू, ओह, तब तो परेशानी की बात है, टीचर सोचेंगी कि हम दोनों ने एक दूसरे की नकल की है।
Hello friends, मैं नीरज आपका टेक एक्सेसिबिलिटी चैनल में स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, ये मेरा कुछ कम्युनिकेशन चल रहा था Google assistant के साथ, जैसे आपने देखा। ये Google assistant मैंने मेरे iPhone में इंस्टॉल किया है। Google assistant, जैसे आप सभी जानते हैं कि हमारा एक virtual assistant है, बहुत ही बढ़िया virtual assistant है। लेकिन जैसे हमारे iPhone में एप्पल हमें सीरी देता है जो बटन बेस्ड ऑपरेट होता है। जैसे आपके अगर होम बटन है आपके फ़ोन में तो आप होम बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपका सीरी एक्टिवेट होता है, जो आपके साथ कम्युनि कम्युनिकेट करता है या फिर आपके बताए हुए निर्देशों को आ, उसको एक्शन में इम्प्लीमेंट करता है। या फिर आपके पास अगर पावर बटन है, आप पावर बटन साइड बटन को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो आपका सीरी एक्टिवेट होता है और हे सीरी से भी एक्टिवेट होता है। तो फ्रेंड्स, आई ओ एस थर्टीन में हमें एप्पल ने एक बहुत अच्छा फीचर दिया है जेस्चर कस्टमाइजेशन का। तो जैसे आ, मेरे पुराने वीडियो में आप चैनल में देख सकते हैं कि हम लोग जेस्चर कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो इसमें ही एक नया फीचर और है कि हम लोग शॉर्टकट्स क्रिएट करके उस शॉर्टकट्स को भी हम लोग जेस्चर में क्रिएट कर सकते हैं, शॉर्टकट्स को हम लोग जेस्चर में कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो मैं अभी जो गूगल के साथ जो बातचीत कर रहा था, ये मैंने कुछ शॉर्टकट के जेस्चर्स को असाइन किया, जिसको मैं सिर्फ वो जेस्चर के द्वारा Google assistant से मैं बातचीत कर सकता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप बिना assistant को ओपन करें सिर्फ जेस्चर से आप अपने Google assistant को इवोक कर सकते हैं, उससे बातचीत कर सकते हैं, उससे इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो को मैं आपको यही दिखाऊंगा कि Google assistant का शॉर्टकट कैसे क्रिएट करेंगे और फिर इसका जेस्चर कैसे बनाएंगे। तो आप प्लीज़ ये वीडियो को एंड तक देखें और फिर आप ये बहुत ही बढ़िया virtual assistant आपके फ़ोन में सिर्फ एक जेस्चर पे अवेलेबल हो जाएगा। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाते हुए आगे चलते हैं। हम लोग पहले शॉर्टकट में जाएंगे। तो फ्रेंड्स, शॉर्टकट में मेरे पास ऑलरेडी Google assistant का एक शॉर्टकट मैंने क्रिएट करा हुआ है, तो मैं पहले वो डिलीट करूँगा और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे हम लोग ऑपरेट करते हैं। तो हम लोग शॉर्टकट ओपन करेंगे। मैं होम पे जाता हूँ,
Speech on.
Send feedback. Button. Message. Handwriting. Words. Characters. Speaking rate. 90%, 80, 80%, 70%. Characters. Words. YouTube. Clock. 12:03 a.m. Cop. Safari. YouTube. Doc. Phone. U. Saf- copy. Clock. Shortcuts. Shortcuts.
Friends, हमने शॉर्टकट एप्लीकेशन ओपन किया है। मैं assistant जो मेरी एप्लीकेशन मैंने शॉर्टकट क्रिएट की है, इसको मैं पहले डिलीट करेंगे हम लोग लोकेट करके।
Select. Create sh- all shortcuts. Search. Search. Assistant. Hey Google. Button.
देखिए ये मेरी Already मैंने क्रिएट किया, मैं इसे डिलीट करके फिर से आपको क्रिएट करके बताऊंगा।
Actions available. Delete shortcut. Alert. This shortcut will be deleted. Delete shortcut. Button. Shortcuts. Back button.
मैं शॉर्टकट एप्लीकेशन के अंदर हूँ। मैंने मेरा जो पुराना जो मैंने बनाया था शॉर्टकट उसे डिलीट कर दिया। मैं क्रिएट करके बताता हूँ। आप मेक श्योर कि आपके मोबाइल में शॉर्टकट नाम की एप्लीकेशन जो आईओएस या एप्पल की नेटिव ऐप है, सिस्टम ऐप है, अगर आपके पास बाई चांस ना हो तो आप ऐप स्टोर में जाके इंस्टॉल भी कर सकते हैं। और आपके पास गूगल assistant assistant ये दोनों एप्लीकेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग पहले क्रिएट शॉर्टकट में जाएंगे, क्रिएट बटन में
Select. Button. Create shortcut. Button. Next. Dimmed. Button. Search for apps and actions. Search field.
मैंने डबल टैप किया और यहाँ पे मुझे सर्च फॉर ऐप्स और एक्शन का मुझे एक सर्च बॉक्स मिल गया। मैं इसे डबल टैप करता हूँ और यहाँ पे हम लोग assistant को सर्च करेंगे।
Search field is edit. Cap A. Cap A. S. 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 K. I. I. S. S.
Friends, मैंने असिस्ट टाइप कर देखते हैं हम लोग को, मैं एक्सप्लोर बाय टच से ऊपर देख रहा हूँ।
Actions. Heading. Set assistive touch. Button. More info. Action. Assistant. Settings. Assistant.
देखिए मुझे ऐप assistant मिल गया। मैं इसे डबल टैप करता हूँ। इसमें हमारे क्या क्या एक्शन है हमें मिल जाएंगे।
Selected. Assistant. Assistant. Heading.
जैसे आप डबल टैप करेंगे तो आपको assistant से रिलेटेड जो भी एक्शन मिलेंगे उसमें सबसे पहला हे गूगल का जो एक्शन होगा वो हमें ऐड करना है।
Close. Button. Hey Google. Button. Actions available.
इसे डबल टैप करते हैं,
Hey Google. Add action. Button.
ये एक्शन हमारा ऐड हो गया है। अभी हमें इसमें बाकी की सारी सेटिंग को डिफ़ॉल्ट रहने देना है। आपको टॉप लेफ्ट में जाके एक डिटेल बटन है, उसको उसको नाम देने के लिए आपको डिटेल में जाना पड़ेगा।
Cancel. Next. New shortcut. Head. Details. Button.
Detail button है, इसको डबल टैप करता हूँ।
Details. Heading. Done. Button. Icon chooser. Button. Record name. Button. Shortcut name. Text field.
यहाँ पे हमें डबल टैप करके नाम देना है इसे।
Insertion point at end. Cap A. Cap A. S. S. J. X. D. S. S. K. I. I. S. S. T. T. A. A. B. N. N. T. T. Done.
Icon chooser. Button.
बाकी की फ्रेंड्स सारी सेटिंग को आपको डिफ़ॉल्ट रहने देना है, क्योंकि आपको अगर आप चाहें तो इसे होम पे आप इसे ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको कोई ज़रूरत नहीं इसकी, क्योंकि हम जेस्चर क्रिएट करें। मैं आपको दिखा देता हूँ ये स्क्रीन का इंटरफेस, ये हमने नाम डाला है।
Assistant. Text field. Add to home screen. Button. Show on Apple Watch. Off.
अगर आप एप्पल वॉच यूज़ करते हैं तो इसे ऑन कर दे तो आपके एप्पल वॉच पे भी इसका आइकॉन आ जाएगा assistant का।
Show in share sheet. Off. Import questions. Button. Allow opening double quotation mark assistant closing double quotation mark to access. Heading. Assistant. On.
यहाँ पे सिर्फ एक assistant ये ऑन होना चाहिए, ये डिफ़ॉल्ट ऑन कर देता है।
Shortcuts help. Button. Shortcuts help. Button.
यहाँ पे ये स्क्रीन का इंटरफेस ख़त्म हो गया। टॉप लेफ्ट में डन है।
Details. Done. Button. Done. Button.
Done करने के बाद हम सेकंड स्क्रीन पे आ गए जहाँ पे हमने डिटेल्स बटन को क्लिक किया था। तो यहाँ पे भी आपको डन मिलेगा, यहाँ पे डन कर दें।
Shortcuts. Back button.
तो फ्रेंड्स हमारा assistant का, Google assistant का हमारा शॉर्टकट क्रिएट हो चुका है।
Shortcuts. Back button.
हम लोग देख लेते हैं।
Select. Button. Create shortcut. All shortcuts. Heading. Search. Search field. Assistant. Hey Google. Button. Actions available.
देखिए Friends ये assistant है गूगल का, मेरा जो शॉर्टकट है ये क्रिएट हो चुका है। अब मैं आपको इसका जेस्चर कैसे क्रिएट करना वो बताता हूँ। तो इसके लिए आपको सेटिंग में जाना है, एक्सेसिबिलिटी में जाना है और voice-over में जाना है। voice-over में वहाँ पे हम कमांड में जाएंगे।
Settings. Accessibility. Back button.
हम लोग यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी के सेटिंग में कमांड में जाना है।
Commands. Button. All commands. Button.
Commands में आपको ऑल कमांड्स आता है। ऑल कमांड्स में आपको डबल टैप करना है।
Interaction. Button.
यहाँ पे आपको अंत में एक शॉर्टकट मिलेगा बटन, उसे डबल टैप करेंगे।
Basic navigation. Text nav. Advanced. Editing. Rotor. Scrolling. Speech. Output. Voiceover. System. Other. Shortcuts. Button.
देखिए शॉर्टकट अदर के नीचे आपको शॉर्टकट बटन मिलेगा, यहाँ पे डबल टैप करें।
100 full. Remove the charger. Button. All commands. Back button.
Friends shortcut में हमने जो भी शॉर्टकट्स क्रिएट किए हैं तो उसके हम लोग जेस्चर बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमें assistant ढूंढना है जो हमने शॉर्टकट क्रिएट किया है।
Shortcuts. 100 full. Remove the chart. App Store change location. Assistant. Button.
Friends ये मिल गया, इसे डबल टैप करते हैं।
Touch gestures. Heading. Assistant. Heading.
यहाँ पे हमें ऐड जेस्चर का एक बटन मिलेगा, उसे हमें क्लिक करना है।
Touch gestures. Heading. Add gesture. Button.
देखिए ऐड जेस्चर, इसे डबल टैप करता हूँ मैं।
Cancel. Button.
अभी हमारे पास जेस्चर जो single finger, double finger, triple finger के जो भी हमारे पास जो जेस्चर्स के जो हमें एप्पल ने दिए हुए हैं जेस्चर्स, वो सब अवेलेबल हैं। हमें किस पे असाइन करना है, तो मैं टू फिंगर डबल टैप पे कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने मैजिक टैप को टू फिंगर स्वाइप अप करा है तो वो मेरा मैजिक टैप है, तो मैंने टू फिंगर डबल टैप पे मुझे यहाँ पे असाइन करना है। तो हम टू फिंगर डबल टैप को सर्च करते हैं।
Touch gest. Search. Tap. One finger single. One. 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 Tap. Two finger single tap. Two finger double tap.
Alert. Gesture in use.
मैंने डबल टैप किया, टू फिंगर डबल टैप को, देखिए
The gesture is assigned to another command assistant. Cancel. Button. Assign. Button.
असाइन बटन को बॉटम में डबल टैप करते हैं।
Shortcuts. Back button.
यस फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मेरा जेस्चर्स क्रिएट हो चुका है। अभी मेरा, मैंने शॉर्टकट पहले क्रिएट किया, जेस्चर्स भी क्रिएट कर दिया। अब मैं टू फिंगर से डबल टैप करता हूँ और आपको देखिए असिस्टेंट की स्क्रीन मेरे सामने भी आ जाएगी। अगर वो आ, मुझे उसका अगर कोई वेब पेज ओपन करना है या आ, कोई एनसाइक्लोपीडिया का पेज ओपन देखना है तो मुझे सब सामने दिखाई देगा, और अगर मुझे सिर्फ कम्युनिकेट करना है तो मुझे वो स्क्रीन भी सामने आ जाएगी। तो मैं टू फिंगर डबल टैप करते हैं। आपका नाम क्या है?
Assistant. Mic. Button.
Assistant नाम है मेरा गूगल assistant.
देखिए friends, Google assistant automatically evoke हो गया सिर्फ टू फिंगर डबल टैप करते से। मैं फिर से टू फिंगर डबल टैप करूँगा।
Send feedback.
मौसम।
Button. App switcher.
अभी भुसावल में तापमान 25 है, बौछारें पड़ रही हैं।
Assistant. Active. Actions available.
गुरुवार को अधिकतम तापमान 27 और न्यूनतम तापमान 23 के साथ आंधी तूफान आएगा।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप सिर्फ कोई भी जेस्चर बेस से आप अपने गूगल assistant को असाइन कर सकते हैं। आप जब गूगल assistant के साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं तो आप अपने voice-over को म्यूट कर दें तो आपका voice-over म्यूट हो जाएगा, जिससे आप बहुत ब्यूटीफुली आप बात कर सकते हैं और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आज का tutorial आपको पसंद आया है। अगर आपको फ्रेंड्स ये tutorial पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें और इससे एप्पल से रिलेटेड या और भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड अच्छे आने वाले वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। Take care, stay safe, bye bye.